जो शिवरात्री के दिन मेरे मंदर में दिया लगाएगा या बेल पत्री के पेड़ के नीचे जो दीप प्रजलित करेगा उसके घर में लच्छमी सदा के लिए विराजमान रहेगी जीवन में अगर बहुत तकलीव है बहुत कष्ट है आपको पहले भी कहा फिर कहते हैं पनात्री पड़ेगी जो माग महिने में शिवरात्री पड़ती है उससे भी प्रबल शिवरात्री ये शिवरात्री निस वर्ष के दो बार गेप करने के बाद 183 वर्ष के बाद आएगा और 183 वर्ष के बाद फिर इसमें की शिवरात्री प्राप्त होगी और 183 वर्ष किस ने देखे कौन ने देखे और निवेदन करूंगा अगर जिंदगी में थोड़ी सी तकलीफ है दुख है कश्ट है परिशानी है तो उस शिवरात्री को हाथ से मत जाने दे अली शिवरात्री को आपको पहले भी कहा कि क्या क्या वस्तु भगवान शंकर को हम रात्री के समय पर चड़ा आदें जिससे हमारा रोक समाप्त हो जाए हमारी बिमारी समाप्त हो जाए हमारे जीवन में सुक समर्थी लच्मी आ जाए वो समर्पन का भाव और शिवरात्री आने में दे रही है और आपके जीवन में बहुत कश्ट है बहुत कश्ट महाराज पांच कमल गट्टें पाँच बेलपत्र ताम्बे के लोटे में जल भरकर रख लीजी सीधे हाथ पर उस कलश को रखो जिसमें पाँच कमल गट्टे और पाँच बेलपत्र रखिए श्री शिवाय नमस्तु भ्यम शिव महापुराण का मूल मंत्र जैसे भागवत का मूल मंत्र है ओम नमो भगवते वासु देगा शिव महापुराण का मूल मंत्र है श्री शिवाय नमस्तु भ्यम इस मंत्र का पाँच वारिस्त्मर्ण करकर आपको जो तकलीफ है उसको हिर्द से चित्ते से धर कर मस्तक से कलश को लगा कर किसी एकांतेश्वर महादेव उपर कि एकांतेश्वर महादेव मतलब अपने गाउं से नगर से शहर से जो बाहर खेड़े में हो बिल्कुल बाहर जिस शिवलिंग पर कोई पूजान करने ना जाता हो एकांत में बेटे हो जंगल में बेटे हो कहीं किसी विरप्च के नीचे बिराजमान हो ऐसे एकांतेश्वर महादेव उपर अपनी कामना करकर वो जल समर्पित कर दो एक बेल पत्र एक कमलगटा उठाकर अपने घर पर लेकर आजाओ जो तकलीफ बहुत जादा हो रही है पांच दिन में आपको मालूम पड़ जाएगा पांच दिन में अंतरा जाएगा शिव का अनुमोदन करो शंकर का इस मरण करो महाराजी यह अश्विन का जो अधिक मां से 183 वर्ष के बाद बापिस आएगा योग यह योग पहले मिल जाता 19 वर्ष में पर अब मिलेगा 183 वर्ष एक किनी माता जी का प्रिष्ण था वो द्ध्यान में नहीं आ रहा है वो कहां से थी कि उन्हेंने प्रिष्ण किया था वाटसब पर लिखा हुआ आया था कि उनके घर में कोई बहुत ज्यादा बिमार पड़ा हुआ है और बहुत बुजूर गया है लगवग लगवग 95 साल की है और शरीर गल गया शरीर में आप कीड़े पढ़ें सिश्टर को बलाते हैं डॉक्तर को बलाते हैं तब उनको साफ करते हैं सरीर इतना गल चूँगा उसके लिए क्या करना चाहिए एक निवेदन करूंगा एक भगोनी में गेहूं रख लीजिए पात्र में गेहूं जो बहुत बुजूर को हो चुकी है कीड़े पढ़ रहा है सरीर में अपने एकादशी दे दी गीता जी करवा दी पाट करवा दिया गौदान करवा दिया मोक्ष करवा दिया सब कुछ करवा दिया तो भी मुक्ती नहीं मिल रही है तो पात्र में गेहूं रखकर उन माता जी की सीधे हाथ की तीन उंगलियां उस गेहूं में डालकर उ इतनी अगर भोग रही है तो कर सकते हैं इतना कश्थ अगर भोग रही है कि शरीर गल खुका है कीडे पड़ चानी और और सारी खाल टपक टपक कर गिर रही है तो उनकी मुक्ति उनका मोच हो disagreed मता जी कह रहिं थे कि हमने गीता जी सुणा दी पाठ कर दिया सब गुज पदान करा दिया सब करा दिया प्र rug LAN करा दिया प्र भगवान विष्णु बेकुंथ में रहते हैं, मर्तिव लोक का अगर कोई देव है, तो वो महादेव है, प्रत्वी का अगर कोई देवता है, तो वो देव अधिदेव महादेव है, पर हमारी आदत है, हम पडोस की काकी आती है, तो उसको प्रणाम करते हैं, मासी सास आती है तो उसको नमन करते हैं, चाची सास आती है तो उसको नमन करते हैं, और घर में सास बेठी रहती है, उसको कभी नमन नहीं करते हैं, आदत है ना हमारी, दूसरों को तो हम प्रणाम कर लेंगे, पर घर की सास को नमन नहीं कर पाते ह मतरह हम भगवान विष्णू का स्मCallण कर रहें जर्मा कि कर रहें कि वूट कर रहें सब्सक्षास अर भू लोक का इस आधिधेव अधिभ का हम कितना स्मन कर रहें हैं हम तो ऑगमान संक्र के मंदिर में भी जाते हैं तो चल करतें गए मंदिर में आंका लोटा उठा लिया, पानी भर लिया, संकर जी को चड़ा दिया, लोटा दूसरे का, पानी दूसरे का, मंदिर भी दूसरे का, पानी चड़ा दिया, वो इतनी साथी बत्वा मान, सिर्फ पल्लू मल्लू रे कि ऐसे पानी चड़ा है, संकर भगवान भी सो जिर्का लोटा लिया है तो एक रुपे लोटे का किराया और एक रुपे जो लाइट जली पानी भरा जिस पुजारी ने उसका दो रुपिया दान पेटी में डाल तब जाकर तु संकर को पानी चड़ाएगी तब संकर उस जल को सिकार करता किसी की लगी लगाई थाली मिल जा पूजन की और तुम सिर्फे पल्लू लेकर कुंकुचावल रोली बोली सब चड़ा दो और विचारी वह बात में आये तो देखे तो यह सब साब कि भगवान स्विकार करेगा भगवान इसरा सुिकार नि बेदन आ बरसा की मेंटक मद बनो रही अच्छे सेसेवा करें मैं ठोड़ी करो पर अच्छी करो है घर से पानी ले कर," कल कोदवाली चुराय से हमारे सी योर के कोदवाली चुराय से कोई बहन जी आई थी 33 माल पूह लेके गुरु जी संकल्प करा दो हमने का पानी लाओ तो कि तुमारे यह नहीं है हमने का हमारे यह तो कुवा है चावल लाओ तो कि गुरुजी पूजन मंडप में होंगे रहा चावल जरासा हमने कब आपिस घर जाओ निकलो कितनी बार भागवत सुनी राजा बली के दरवाजे पर बामन भगवान खड़े हैं राजा बली बामन भगवान से कहता है तो राजाबली काता है आपके कमंडल का जल देदो, मैं संकल्प छोड़ देता हूं, बामन भगवान कते है? राजन, अगर मेरे कमंडल का जल लेकर तो संकल्प छोड़ेगा, तो जो नहीं होगा, तुझे स्विकृत नहीं होगा किसी की लगी लगाई थाली में से कुंकु चावल चड़ा दोगे तो कुछ मिलना है क्या अरे बोलो तो विश्णु पुराण में तो यहां तक लिखा है कि किसी का लगा हुआ दिया किसी का दिया मंदिर के अंदर रखा था तुमने अपना डबा खोल कर बत्ती निकाल कर उसके दिये में रखकर जला दी और सोच रिये कि मेरे खूँ बड़ा काम कर दिया तो उसका तो फली नहीं मिला विश्णो पुरान कर रही है खुद का दिया खुद की बाती खुद का दीप अगर जलाती तो फल मिलता किसी मंदिर में तुम रोल डबी लेकर जाओ, बत्ती लेकर जाओ, मना नहीं है, पर उस मंदिर में पहले से पांच दिये, साथ दिये, ग्यारा दिये, तुम रख कर आओ, तो जलाओ, दूसरे के रखे हुए दिये में, पचास बार बाती जला करा ना, उसका कोई फल नहीं मिल के रहिए राजवाली के सामने बामन भगवान करते राजन तेरे कमंडल को लेकर आज शंगलों अगर मेरे जल का सदकल्प sonst चोडहेगा तो उसका पुछ नहीं मिलने वाला राजवाली अंदर गया जाकर भी उसने कर्म बेकार कर दिया राजवाली मैं क्या कमंडल लाना था Vanessa जल के से निकल जाय भला फिर भी राजा नहीं माना तब एक कुसा खीच कर उसकी टोटी में दी तो सुकराचार जी कि आक्ट फूट गई सुकराचार जी ने का राजा भली तु जान नहीं पाया मेरे कमंडल के जल लेकर गया और मेरी आप फुटी है, मैं तुझे श्राब देता हूँ, कि तु सत्ता से भीन हो जाएगा, राजा बली की पूरी सत्ता चली गई, पूरी सत्ता मात्र कमंडल के जल के करण चली गई, तो आप जगर दान करने जा रहे हो, आप तन्या दान करने जा रहे हो, आप गवदान कर ले जा रहे हो आप जा Krसी आफंड़े करने जा रहे हो आप स्फ़र्ण करने जा करने जा रहे हो तो जल चाहबल आपका हो ना चाहिए संकल्प अब्का हो ना चाहिए दूसरे कन है इसलिए पयार्ण में पहün जो एक स्बूप महापुराण को दर्ध बडिं wrap और पंदरा अक्टूम्बर को जो शिवराप्तरी का उस्तव राप्तरी को नो बचकर बीस मिनिट से दस बचकर बीस मिनिट पर इसी टीवी चैनल पर जो हम कराएंगे उसका संकल्प आप अपने घर में बेट कर छोड़ना यहां नहीं, अपने घर में और अगर कोई यहां आता भी है तो साथ में पानी की बोटल लाओ, चावल लाओ, पूजा की ठाली लाओ, फिर बेटाओ, अपना संकल्प अपना होना जो, उसका फल हज्जारों गुना प्राप्त होता है, दूसरे का जल, दूसरे का चावल स्विकार कर लिया, उससे फल की का आमना नहीं है, मिलता है, ति भले चार गणते तक तुम धोलक बजा बजा के गातांबा का हंदा में, ता तो धरा पानी और नीनाय भोला नवा के रहूंगी, बोले को अपना बना के रहूंगी, संकर बगवान जी बोले, पूरी राध गाय तो भी नहीं हाउं में तो जाए आए को है बोले ना, शिव को मनाना के लिए आडंबर की जरुवत नहीं है, शंकर को मनाने के लिए बहूत साधना करने की भी जरुवत नहीं है, शंकर तो कहते हैं तीन बार ताली बजा दो, बंबं बोल दो, उतने में भी राजियों, पानी नीवी चड़ाय चलेगा, ताल मामने से निगल कर चलें उतने में भी कल्यान कर दूंगा यह भी ना बनें तो मेरे मंदिर का शिखर देख ले मात्र का शिखर्दर्शनMich sends अब φापपनाषनम मात्र शिखर का दर्शन कर लेने पर भी में तेरे पाप छिंड कर देता हूं समांत कर देता हूं तेरी जिंदगी मखीजियां शिवाकर उतने में भी संतुष्टिं में उतने में संतुष्टि है चंकर का अनमोदन करने वाला शिव का इस्मरन करने करने वाला तुख्या अगर मालूम पड़े प्रारद के कारण कोई कर्म के कारण हमें मिल भी रहा है तो वो समाप तो होगा और बाबा से कहते रहे ना बोला सब दुख काटो मारा बाबा बस करपा करकर मेरे दुखों को काटी बाबा बोले शिव उस बुजुर्ग से कहते हैं तुम्हें कर्म का भोग भोग ना पड़े बाबा ये कर्म का भोग मनुष्य क्यों भोगता है संक्तर कहते हैं पूर्व में जो करकर आयो उसके अनुसार फल मिलता अभी दो दिन पहले की कथा याद करो कथा में कहा था खूब भगवान ने धन दे दिया जिसके घर में ददस नोकर लगे और घर का मालिक इतना चड़ा पहन का टीसट पहन कर कुट्टे को छीची करा रहा कता में कहा था कि न कहा था तो किसी ने प्रिश्न किया था गुरुदेव इनके घर में ददस नोकर लगे इनके घर के बच्चों को तो नोकरानिया पाल रहें दासियां पाल रहें और सेड़ जी अच्छा चड़ा पेन के टीसट पेन के कुट्टे को चीची करा रहा है तो यह कहीं लिखा अरे गरुण पुणान ठाकर देखो ना यह भी कर्म का भोग है कि तेरे घर में 10 नोकर काम कर रहें और कुट्टे को चीची मॉर्निंग बाक में तू करा रहा है कि तुमने भी देखा होगा रहे हैं जितने लोग टीवी पर गता सुनगा साही बताओ इमानदारी से अपनी अपनी स्विक्रती बेजना हो वाटसब पर जरूब देखा होगा कि ने देखो सुबेरे हमें ये समझ में नहीं कि ये कुट्टे को गुमा रहा है कि कुट्टा इसे गुमा रहा है फो इधर जयाए उदर जयाए उदर जया इंदर कहा करते है इसली निवेदन मत बुरे करम कर बंदे बरना पच्छ ताएगा भगवान की आखों से तू बच नहीं पाएगा कर्म का भोग भोगना पड़सी पड़ेगा चाहे रोके भोगो चाहे हसके दो इसली निवेदन हो बढ़िया चका चक खाओ प्यों मोच करो जिंदगी अलमस्त जीओ कितनी भी जिंदगी में दुखाए रोना नहीं सुखी रहना मुस्कुराते रहो क्योंकि आखरी में जो फोटो टंगेगा वो तो मुस्कुराने वाला ही टंगेगा तुम बढ़े जिंदगी रोके निकाए फोटो में तो तुम इसमाईल देते ही मिलो गे माला तंगी रहेगी मुस्कुराते रहो जित्तो के घर भी जाके देखो कर्म का भोग भोग ना है गती प्रारब्द की दूसरी जो प्रारब्द की गती है उसको कहा तीवर प्रारब्द इसके भोग को अगर तुम भोग रहे हो दुख आया है तो संत सद्गुरु की शर्ण में जाकर कहो दुख मिटेगा तीसरा है तीवर तम प्रारब्द इस प्रारब्द में अगर बहुत ज़्यादा दुख आ गया तो कुछ ना करिए एक काम करो एकान तुमें बेटकर शिव का इस्मर्ण करिए शंकर का बज़ा बटकेश्वर महादेओ और पिपलेश्वर महादेओ जिस जगहा पर ददीची रिशी की धर्म पत्नी सुवार्च के सम्मुक में ददीची रिशी के प्राण देवता ले लेते हैं अस्तियों का कंकाल हो जाते हैं ददीची बाबा उनकी धर्म पत्नी रोती हुई अपने पेट पर पत्थर मारती है गर्ब को नश्ट करने के लिए वहां शंकर भगवान प्रगठ होते हैं पीपल के पेड़ के नीचे शिवजी का नाम पिपलेश्वर महादेव हुआ जो बालक पीपल के पेड़ के नीचे जन्मा उसका नाम पिपलाद हुआ दो महादेव अपनी पुस्तिका में लिख कर रख लो एक बट के श्वर महादेव और एक पिपले श्वर महादेव अदालत में कोई कारवई चल रही है अदालत में कोई केस चल रहा है अदालत में कोई बात चल रही है नहीं जीत मिल रही नहीं विजय मिल रही हार गए पे चड़ाओ जिसके साथ किस चल रहा है और तीन चमच दही चड़ा कर उस दही को उठा लो और रुमाल पर उसके चापे लगा लो सफेद रुमाल पर भगवान संकर की पूजा अर्चना करकर जल में विशर जन कर दो बटकेश्वर महादेव का नाम लेकर और उस रुमाल को जिन्दगी में रोग हो चाहिए कैंसर जैसा हो लीवार हो किटनी हो कितना भी बड़ा रोग हो भगवान पिपलेश्वर महादेव का इसमर्ण करिए पीपल के पेड़ के नीचे शंकर भगवान के शिवलिंग का निर्मान करकर उसकी पूजन अर्चना करिए उस पर शह ओनर्चाय कह दिया डैलेसे सिकाराना जरूरी है तो एग बार इस्श्यू महापुरान का उपाई जरूर करना डैलेसे कराने से पहले पाच छोटे छोटे पीपल के पत्ते लेना संकर जी का शिवलिंग का निर्मान पीपल के पेड के नीचे करना मट्टी का पार्थी शिवलिंग निर्मान करकर उसकी पूजन करकर बेलपत्री पाच चड़ा कर पाँच पीपल के पत्ते, पाँच शमी के पत्ते शंकर पर चड़ा देना आरती पूजन करना, शमी का पत्ता बेल पत्तर छोड़ कर पाँच पीपल के पत्ते उठा लेना जिस व्यक्ति को डाइलेसेस का बोला है उस व्यक्ति को पाँचों पत्ते पीस कर चान कर पिला देना तीन दिन बाद फिर जाकर डाक्टर को चेक करवाना डाक्टर डाइलेसेस का मना कर देगा लीवर किडिनी अपना काम करना प्रारम कर देगा पीपलेश्वर महादेव की पूजन, पीपल के पत्ते की आउशधी, जीवन का सुख दे जाए। कोई पिपलेश्वर महादेव सहज नहीं है महाराच। कितना विचित्र वढ़ना ने प्रेक्टिकल जरूर करना, सी और वाला महाराच कहीं जूर तो नहीं बोल रहा। और वाटसाप पे लिकर भी वेजना करा की नहीं करा क्योंकि शिम महापुरान की लेखनी है बेदव्याज जी महाराज भर नन करे गलत नहीं कर से किसी को बहुत खुन निकल रहा बहुत एक्षिनेंट हो गया खुन पर खुन निकल रहा उसको अगर होश है और वो होश में है तो पाँच पीपल के पत्ते किसी भी व्रक्षे के तोड़ कर पिपलेश्वर महादेव का नाम लगकर उसको खिला दो चबा चबा कर उसी समय खुन निकलना बंद हो जाए रत्बन पिपलेश्वर महादेव का मात्र इसमर्ण ही सुक दे जाता है आनन्द की अनुभूती करा देता है मात्र पिपलेश्वर महादेव बहुत बड़ा आपरिशन कराने जा रहे हो तो उसके पंद्रा दिन पहले पिपलेश्वर महादेव का पूजन करकर अर्चना करकर भगवान शिव का इसमर्ण करकर पीपल के पत्ते की माला बनाकर हनवान जी को चड़ाकर फिर आपरिशन के लिए जाओ जिससे दोसरी बार आपरिशन की जरुवत ना पड़े शरीर का जिसका आपरिशन है वो अच्छा हो जाओ शरीष्ट पिपलेश्वर माहाद भगवान शिव ओ घड़दान वीडियो पशंद आए तो लाइक करें शेयर करें शस्क्राइब करें थाइंक यू